जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग आसान भाषा में Market Capitalization के बारे में समझेंगे कि Market Capitalization क्या होता है, यह कैसे निकाला जाता है तथा किसी कंपनी के लिए क्यों जरूरी होता है, और सबसे अहम सवाल कि हम इसे क्यों सीख रहे हैं, हमारे लिए जानना क्यों जरूरी है। देखिए, हम लोग Share Market से जुड़े हुए लोग हैं और ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिससे जब हम लोग सीख लेंगे तो market को समझने में, उसे सीखने में सहूलियत होगी, इसलिए यह जानना जरूरी है। आइए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, Market Capitalization में जो capitalization होता है उसको शॉर्टकट में cap कहते हैं। यह cap किसी कंपनी के वैल्यूएशन को बतलाता है। वैल्यूएशन अर्थात market में किसी कंपनी की कीमत क्या है, वो कितनी मूल्य की कंपनी है, इसको वैल्यूएशन कहते हैं। और साथ में capital-, capitalization कंपनी के साइज को भी बताता है। अब ये साइज जो होता है कंपनी का तीन प्रकार का होता है। देखिए, कंपनी का साइज एक होता है Large Cap कंपनी, दूसरा होता है Mid Cap कंपनी और तीसरा होता है Small Cap कंपनी। जिस कंपनी का वैल्यूएशन यानी कि मूल्य पचहत्तर हज़ार करोड़ से अधिक का होता है उसको Large Cap कंपनी कहा जाता है। और जिस कंपनी का वैल्यूएशन तेरह हज़ार करोड़ से लेकर पचहत्तर हज़ार करोड़ के बीच में होता है उस कंपनी को Mid Cap कंपनी कहते हैं। और जिस कंपनी का वैल्यूएशन तेरह हज़ार करोड़ से कम होता है उस कंपनी को Small Cap कंपनी की कैटेगरी में रखा जाता है। अब यह जो Large Cap, Mid Cap और Small Cap कंपनी, इसका कोई स्टैंडर्ड डेफिनेशन नहीं है। कुछ समय पहले तक जिस कंपनी का वैल्यूएशन पचास हज़ार करोड़ होता था उसको Large Cap कंपनी में रखते थे, उसको Large Cap कंपनी कहते थे। लेकिन आज जब आप देखेंगे तो पचहत्तर हज़ार करोड़ की कंपनी भी Mid Cap में आती है और यह समय समय पर बदलता रहता है। पचहत्तर हज़ार करोड़ से जो अधिक की वैल्यूएशन वाली कंपनी होती है उसको Large Cap कंपनी कहते हैं। ध्यान देना है कि पचहत्तर हज़ार करोड़ तक की कंपनी Mid Cap में ही आती है। और जो पेनी स्टॉक वाली कंपनी होती है उसको Small Cap में भी नहीं रखते हैं, उसको Small Cap से भी नीचे की कंपनी होती है वो, जिससे पेनी स्टॉक कहते हैं। दो चार पाँच दस करोड़ तक की कंपनी होती है, वैल्यूएशन के हिसाब से उसको पेनी स्टॉक कहते हैं। अब समझिए कि ये जो Market Capitalization होता है वो निकाला कैसे जाता है। देखिए, किसी भी कंपनी के Market Capitalization को निकालने के लिए दो चीज़ें बहुत ज़रूरी है। एक है कंपनी का करंट शेयर प्राइस अभी क्या है और दूसरा कि total number of outstanding shares क्या है। ये आउटस्टैंडिंग शेयर्स क्या होता है समझिए। आउटस्टैंडिंग शेयर्स का मतलब होता है कि बाजार में अभी उस कंपनी के कितने शेयर्स हैं। जैसे प्रमोटर्स के पास जो शेयर्स होते हैं उसे छोड़कर पब्लिक के पास और F I I D I जो होते हैं इनके पास टोटल नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं, उसको आउटस्टैंडिंग शेयर्स कहते हैं। अब मान लीजिए कि इस कंपनी का Market Capitalization निकालना है तो उसके लिए करंट शेयर प्राइस में total number of outstanding shares को मल्टीप्लाई कर देंगे, इससे हमारा Market Capitalization निकल जाएगा। एक उदाहरण के माध्यम से आपको मैं बताता हूँ। जैसे मान लीजिए कि इस कंपनी का करंट शेयर प्राइस है दस रुपया और total number of outstanding shares है एक हज़ार और Market Capitalization निकालना है तो क्या करेंगे कि जो करंट शेयर्स प्राइस है उसमें नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग शेयर्स से मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे यहाँ देखिए मैंने किया है, शेयर प्राइस को टोटल नंबर ऑफ आउटस्टैंडिंग जितने शेयर्स हैं उससे मल्टीप्लाई कर दिया है, आया है दस हज़ार करोड़। यह दस हज़ार करोड़ किसी कंपनी का Market Capitalization हो गया। Market cap हमेशा करोड़ में होता है, अब कंपनी है तो लाख हज़ार में तो होगा नहीं। एक पेनी स्टॉक कंपनी जो होती है वो भी करोड़ में होती है। अब जो Market Cap निकल गया, मान लीजिए आपके पास कंपनी किसी भी कंपनी का शेयर प्राइस पता है और Market Cap भी पता है और आप यह पता करना चाहते हैं कि अभी इस कंपनी के कितने शेयर्स बाजार में पड़े हुए हैं। अगर total number of outstanding shares को आप कैलकुलेट करना चाहते हैं तो क्या करेंगे कि Market Cap जो कंपनी का है उसमें उस कंपनी के करंट शेयर प्राइस से एक शेयर का जितना प्राइस है उसको डिवाइड कर देंगे तो आपको ये पता चल जाएगा कि अभी कितना कंपनी का शेयर्स बाजार में पड़ा हुआ है। जैसे इसमें देखिए, इस कंपनी का market cap है दस हज़ार करोड़, मतलब कोई कंपनी है उसका market cap है दस हज़ार करोड़ और शेयर प्राइस है दस रुपया। तो जब market cap में शेयर प्राइस से डिवाइड करेंगे तो हो जाएगा एक हज़ार। यह इस कंपनी का टोटल आउटस्टैंडिंग शेयर्स हो गया, मतलब एक हज़ार इस कंपनी के शेयर बाजार में पड़े हुए हैं। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी, मैं जो बताना चाह रहा था समझ में आया होगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है, आप कुछ और नया जानना चाहते हैं तो जरूर पूछिए। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद, शुक्रिया।